कहानी की शुरुआत होती है और हम एक भाई बहन को देखते हैं जो सहर से अपने गाउं की तरफ जा रहे थे इनका नाम बैकी और कॉल है बैकी प्रेगिनेंट थी मगर इसके वाइपरेंट को ये बच्चा नहीं चाहिए था इसलिए बैकी उससे नराज होकर अपने भाई के साथ गाउं जा रही थी रास्ते में इसकी तवियत खराब हो जाती है इसलिए गाड़ी रोक कर एक जगा अराम करते हैं तभी इने रोड के किनारे जो घास थी उसमें से किसी बच्चे के चिलाने की आवाज आती है जो हेल्प के लिए मदद मांग रहा था कॉल उस बच्चे से पूछता है क्या हुआ है तुम्हें जिस पर वो बताता है कि वो अंदर खो गया है प्लीज मुझे बाहर आने में मदद करो इसके बाद कॉल अपनी गाड़ी को पास में एक चर्च के पास पार करता है यहाँ पर पहले से ही बहुत सारी गाड़िया खड़ी थी मगर इनके अलावा यहाँ पर कोई नजर नहीं आ रहा था बैकी को यहाँ पर कुछ गरबर लग रहा था इसलिए घास के अंदर नहीं जाना चाहती थी मगर उस बच्चे की आवाज लगतार इन्हें सुनाई दे रहा था इसलिए कॉल को रहा नहीं जाता यह उस बच्चे को ढूड़ने के लिए घास के अंदर चला जाता है इसके ब पता है कि बैकी पीछे रह गई है इसलिए बैकी को भी आवाज लगाता है यहाँ पर तीनों एक दूसरे की आवाज सुन रहे थे मगर कोई भी आपस में नहीं मिल रहा था ऐसे ही करते करते इन्हें पता चलता है कि यह दोनों भी आपस में पिछड़ चुके हैं मगर अच्छ करने के बाद यह दोनों एक दूसरे को देख लेते हैं जो काफी करीब थे कॉल कहता है तो महीं पर रुको मैं आ रहा हूँ थोड़ा आगे जाने के बाद भी कॉल को बैकी नहीं मिलती इसलिए दोनों दुबारा जम करते हैं और यह क्या देखते हैं कि यह दोनों एक दूस अब धीरे धीरे साम हो रही थी तब ही अचानक बैकी के पास रोज नाम का एक आदमी आता है जो अपने बेटे टॉबिन को ढूड रहा था तब हमें समझ में आता है कि टॉबिन नहीं इनको हेल्प के लिए आवास दिया था इस तरह कॉल को टॉबिन मिल जाता है जिसके बहुत गंदे थे कॉल टॉबिन से पूचता है यहां क्या चल रहा है तॉबिन को देखकर ऐसा लगता है जैसे इसे किसी बात का डर ना हो यह कॉल से बताता है कि जल्दी तुम्हारी बहन मरने वाली है यह सुनकर कॉल बहुत डर जाता है तॉबिन कहता है अगर तुम्हें जानना है कि यहाँ पर क्या हो रहा है तो चलो मेरे साथ टॉबिन इसको एक बड़े से पत्थर के पास लेका राता है ये इस पत्थर को छू कर इसे बताता है कि अगर तुम इस रॉक को छू को छूओगे तो तुमें सब कुछ पता चल जाएगा कॉल जैसे इस रॉक को छूने वाला था तभी इसे बैकी के चिलाने की आवाज आती है तो अब इन कहता है बहुत देर हो गई है इसका मतलब अब बैकी मर चुकी है कॉल भागते वे उस आवाज की तरफ जाने लगता है अब यह सिन यहीं पर कट होकर हम ट्रेव थी ऐसा लग रहा था जैसे यह गाड़ी यहाँ पर बहुत दिनों से खड़ी हो तभी इसे यहाँ पर बैकी की वो किताब मिलती है जो अकसर पढ़ा करती थी इसे लगता है कि सायद वो इन घास के अंदर गई होगी इसलिए अब ट्रेविस भी इस घास के अंदर बैकी को मगर ऐसा नहीं होता जैसे ही आगे बढ़ रहा था वैसे वैसे घास अपने आप खुलती जा रहे थी ट्रेविस सूरज को देखकर सीधे आगे बढ़ रहा था तभी अचानक से सूरज अपनी दिशा बदल कर इसके पीछे आ जाता है यह देखकर ट्रेविस को बहुत अजी टॉबिन कहता क्या तुम मुझे भूल गए मैं टॉबिन हूँ और तुम यहाँ पर अपनी गल्फरेंट बैकी को ढूड़ने के लिए आये हो यह सुनकर ट्रेविस के तरह हम भी चौक जाते हैं कि आखिर यह बात इसको कैसे मालूम खैर यह सब हमें आगे पता चलेगा इस जहाँ टॉबिन साब सुतरे कपड़े पहन कर अपने मॉम डैट के साथ बाहर कड़ा था इसे ट्रेविस की आवास सुनाई दे रही थी जो इसे घास के अंदर रहूड रहा था तभी टॉबिन का डॉग घास के अंदर चला जाता है टॉबिन भी उसके पीछे अंदर आता ह और इस तरह एक के करके टॉबिन की पूरी फैमली घास के अंदर आ जाती है यहाँ पर भी इन सब को एक दूसरे की आवाज सुना ही दे रही थी ट्रैविस इन लोगों को घास के अंदर आने से मना कर रहा था मगर तब तक यह लोग भी अंदर आ चुके थे और थोड़ी ही देर में यह सब एक दूसरे से अलग हो जाते हैं ऐसे ही करते करते रात हो जाती है अब हमें टॉबिन के डैड रॉस को दिखाय जाता है जो उस पत्थर के पास पहुँच चुके थे अब ये सीन यहीं कट होकर हमें अगले दिन का सीन दिखाय जाता है जहांपर बैकी अपने भाई के साथ बाहर थी तब ही टॉबिन घास के अंदर से हेल्प के लिए चिलाता है और दोस्तों यहाँ पर हमें पता चलता है कि यह वही सीन है जो हमने मूवी के सुरुवात में दे देती है जो एक दूसरे को आवाज लगा रहे थे ट्रैविस भी बैकी को आवाज लगाता है जिस पर ये दोनों भी जवाब देते हो और इस बार ये लोग किसी तरह आपस में मिल जाते हैं ट्रैविस बैकी को देखकर बहुत खुश था और साथ में कन्फ्यूज भी होता है क्योंकि इसने पिछली रात बैकी की डेड बोडी देखी थी बैकी कहती है तुम हमसे पहले यहां आये हो और यह कह रहा हो कि तुम हमें ही ढूंडने आये हो यह कैसे हो सकता है यहां पर ट्रैविस बहुत ही अजीब बात कहता ह इसका कहना था कि यह इन दोनों को ढूंडनेने के लिए दो महीने बाद यहां पर आया है यह सुनकर सभी लोग और भी जादा कन्फ्यूज होने लगते हैं क्योंकि इन्हें यहां आये बस कुछी समय हुआ था ठैर आगे बढ़ते हैं अब इन सबको एक साथ यहां से बाहर निकलना था ट्रैविश टॉबिन को अपने कंधे पर बैठा कर यहां से बाहर जाने का रास्ता धूनता है यहां पर इन्हें थोड़ी दूर पर एक घर दिखाई देता है यह सभी लोग उस घर की तरफ एक साथ बढ़ने लगते हैं तभी रास्ते में बैकी के मुबाइल प यहां पहुँच जाते हैं जो बैकी को किसी तरह से होस मिले कर आते हैं इसके बाद यह लोग आगे बढ़ने के लिए टॉबिन के जरिये उस घर का रास्ता देखते हैं मगर अब वो घर वहां से गायब हो चुका था और रात भी हो रही थी रोज कहता है मुझे यहां से बा माकर इने रोग लेती हैं इनका कहना था कि यह इसके पती नहीं है बलकि कोई बहरूपिया है इसने अभी अभी अपने पती की लास देखी है यह सुनकर किसी को भी इसकी बातों पर यकिन नहीं होता रोज अपनी बीबी को समझाने की कोजिश करता है कि तुम्हें जो देख वो सच नहीं है यहाँ पर रोज इन सब को बार बार उस रोग को चूने के लिए कह रहा था मगर इसकी बीबी के वज़े से कोई भी इसकी बात नहीं मान रहा था इसलिए रोज अपने ही बीबी का सर फोड़ कर इसे मार देता है यह देखकर बाकी के लोग रोज से डर कर और दोस्तों यहां पर हमें कॉल की बहुत सारी डेड बॉडी दिखती है जो हर बार यहीं पर आकर मर जाता था इसके बाद यह बैकी को पकड़ कर इसे भी मारने की कोशिश करता है मगर बैकी किसी तरह इसकी आँखों में कहची घुसा कर भाग जाती है थोड़ी दूर भाग बार इसके वज़े से इसका मुबाइल खराब हो जाता है तब ही यहां रोज आकर बैकी को बहुत बुरी तरह से मार देता है तब तक यहां ट्रेविस और टॉबिन भी पहुंच जाते हैं इसके बाद रोज और ट्रेविस में बहुत देर तक लड़ाई होती है लास्ट में इस रोग को छूने के सिवा और कोई रास्ता नहीं था इसलिए ट्रेविस भी इस रोग को टच करता है इसके टच करते हैं उस रोग से बहुत सारी बुरी आत्मा इसके सरीर के अंदर परवेश कर जाती है और इसे यहां से बाहर निकलने का रास्ता भी मिल जाता है मगर गारी की चावी देकर इससे कहता है तुम्हें बाहर जाकर हमें यहां आने से रोकना होगा तौबिन कहता है तुम मेरे साथ क्यों नहीं चल रहे हो ट्रेविस कहता है इससे पहले बहुत देर हो जाए तुम्हें यहां से जाना होगा और फिर एक जटके के साथ टौबिन घा और यहां पर फिर से वाई सीन रिपीट होने वाला था बैकी और कॉल उस बच्चे की आवास सुनकर घास के अंदर जाने वाले थे तॉबिन भागते वे इनके पास आकर रोते वे इन्हें सारी बात बताता है और इनकी ही गाड़ी की चाबी देकर कहता है कि यह मुझे स्टैब होने लगती है अब इनके पास यहां से वापस जाने के सीवा और कोई रास्ता नहीं था इसलिए अब यह तीनो घास के अंदर ना जाकर स़हर की तरब जाने लगते हैं अंदर ट्रैविस इनकी बात सुन रहा था और देखते ही देखते घास फूरी तरह से ट्रैविस को अपने कंट्रोल में कर लेती है और इसी के साथ ये फिल्म खतम हो जाती है तो ये थी इस मूवी की कहानी अब बात करते हैं आखिर इस मूवी में चल क्या रहा था और ये टाइम लूप कैसे श फैमली घास के अंदर आई तो सवाल ये है कि सबसे पहले घास के अंदर कौन आया तो देखिये इसका कोई जवाब नहीं है क्योंकि ये सभी लोग एक टाइम लूप में फस चुके थे और ये लूप इस रॉक की वज़े से हो रहा था लास्ट में ट्रैविस ने टॉविन क यहां पर मौजूद थी मगर चाह कर भी ये लोग आपस में नहीं मिलते क्योंकि इनका एक रूप दिन में था और एक रात में ये सब कुछ उस रॉक की वज़े से हो रहा था उम्मीद करता हूँ ये मूवी आपको समझ में आये होगी तो चलिए मिलते हैं किसी और मूवी क ये साथ